हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जाने सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ विवर्स वर्य वार्म वेल्कम टू दिस शोओ मैं हूँ कामरान शाहिद एक दफ़ा पिर आप जाते हैं कि वर्किंग बाडी पर लोसी पर हिंदुस्तान ने जो है वो गोला बारी का आगास किया हुए आर्मी चीफ जो है आज वो खुद गए लोसी और वर्किंग बाडी के जगा पे और वहां पे उन्हों ने जाके जो है आफिसी जवानों के हुस्ते बरंद किये वहां की इंपुट लेने के लिए और वहां पे क्या कुछ हुआ हमने स्पेशल रॉक्वेस्ट की डीजी आई स्पियार से मेर जनलर आसिफ गफूर साब कि वह हमें पताएं और कुछ सवालाँ थे हमारे हमका ज़रूर जवाब दें लीजी साब बहुत वाम मेलकुम आपको पहली दफा मेरे शोर बे आप शीफ लाएं सर आज आज आप भी प्रॉबली गए होंगे साथ आर्मी चीफ वहां पे गए एक तो ये पता दीजिए कि इस वक रिसेंटली जो इंडिया ने शुरू किया है अग्रेशन बॉर्डर के उपर इसकी बजा क्या है जी थैंक्यू कामरा इस पे काफी दफा मैंने बात की है आज आज आर्मी चीफ भी लाइन ऑफ कंट्रोल पर वर्किंग पांट्री पे गए तो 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 तोजन सेवंटीन में जो है वो मैक्सिमम सीजफाइर वाइलेशन हुई है इंडिया की तरफ से जो कि सीजफाइर एगरिमेंट सो तो सी हुआ हुआ है टू तो तो तोजन सेवंटीन में हुई और जनवरी एटीन में भी देख ले हैं तो भी तक टू हंड़ेट एट वाइलेशन जो हैं वो हो चुकी है इसके दो मगासिद हैं पहला तो उनका एक डूमेस्टिक है जो आकुपाइट कश्मीर में मुवमेंट चल रही है फ्रीडम की वो उनके काबू से बाहर होती जा रही है और से तोज़व उटाने के लिए जो है वो ये सीजफाइर वेलेशन जादा करती है लेटली लास्ट है उसके लावा आप अगर देखें तो हमारी जो इस वकत फोकस है वो वार अगेंस टेरर के उपर है तो नैश्रिली जब ये लो सी गरम होती है तो हमारी तो जो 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 है उस तरब भी होती है तो हमारी जो सक्सीडिंग एफट है वार अगेंस टेरर के लिए तो उसके जो है एफर्ट करते हैं कि उदर से मारी तो जो काम को कल अपने इंडियन प्राइम मिनिस्टर को भी सुना होगा कि उन्होंने का जी के एनाफ अफ वार एक्सपेंडिचर वी लिड़ तो फोकॉस अन्यूमन स्कुरिटी बट दे अफ तो सी दी गोर्म इंडियन गोर्मेंट है कि वो कहते तो यह हैं लेकिन उनकी जो आर्मी है और जो बार्डर स्कुरिटी फोर्स है वो ओन ग्राउंट तो यह वाइलेशन कर रही है तो डे हैफ तो सी कहते क्या है और करते क्या है यही इंडिया का जो है वो हमेशा से वतीर रहा है तो लेकिन यह जो आर्मी चीफ ने जो हमें इनिशियेट करने से जरूर रोकता है और हम परफेशनल आर्मी हैं हम इनिशियेट नहीं करते लेकिन जब रिस्पॉंस की बारी आएगी कोई भी मिसेडवेंचर होगा तो इसका भरपूर जो आप जो है वो दिया जा रहा है और दिया जाता रहे बीजे साIf ये एक जिमिनल सवाल है मिरे आप से ये परसेप्शन पाकिस्टान में तरूरी सियासि हालाद होते है तो है उसका जरूर तालुक होता है इंडिया की गोलाबारी से इस परसेप्शन को आप सिर्फ कहेंगे कि ये रियूमर है ये लोगों की ये जनरिस्ट की बनाई परसेप्शन है ये इसमें को वज़में डिटेयर में जाना ने जाना कैसे हालाद होते हैं लेकिन पाकिस्तान के दुरूरी सियासित तालुक है कोई इस गोलाबारी का होता है या नहीं होता है आपकी आपकी नॉलिज में इसमें तेके एक इन्टरनल सिबिलिटि जो होना ज़ूरी है मुल्क में अगर उससों कोई अन्स्टे alltså हालाब हैं तो उसको फिर जो हमारे दुशमन हैं वो उसको जरूरर इकस्प्राइट करते हैं मुलक में इंस्टेबिलिटी होगी तो रिस्पॉंस देना जाए वो बेतर होता है सर ये बताइए कि अभी ये काबूल में अटैक हुआ होटल में अटैक हुआ फिर पाकिस्तान पे इल्जाम डालने कोशी खिए हकाई नेट वर्क पे खास European कोशी की गई तो हकाई नेट वर्क जो है उसके मिटाइई कि इसके प्रायन से पाकिस्तान में और क्या हम उनको भी एजाए टेरर से डिल करते हैं दुनिया इस तरह कहती है नहीं और कितना रोल है हकाई नेटवर्क का काबूल के होटल अटैक पे देखें कामरान जर्बे अजब से पहले था जो कि नौर्ट विस्तान में आपरेशन नहीं हुआ था पे टेररिस सेंक्षिस थी हर किसम की टेररिस्ट आउगमेशन थी एकानी नेटवर्क भी था लेकिन जब हमने जर्बे अजब कम्प्लीट किया तो हमारी मिल्टरी कमपेंट जो है वो फिजिकल लिरंस के लिए मकमल होगी और हमने तमाम सेंक्षिरी जो है वो उनको साफ कर दि है दे मौफ इंटो दी इफगान रेफिजिकी टूप रेफिज़ेश तो पंट सेमिन मिलिन पाकिस्तान में है तो यह कहना कि जी पाकिस्तान से कानी नेटवर्क की सेंक्षिरी जो जाकि इफगानिस्तान में अभी भी हमले कर रहे हैं तो यह गलत है अब कोई ऐसी पूरस रहता है तो थोड़ी सी मूवमेंट होने का चांस भी है लेकिन जब यह भी आपने देखा होगा पहले ड्राउन अटेक जब होते थे तो वो सैंक्सिस के खलाफ होते थे काईविटी जड़ा होती थी लेटली जो भी इनने किये उसमें मूविंग टार्गेट निये हैं ने किया तो यह फिर किस तने किया है अफगानी है कौन जी यह अफगान जी है और अफगानिस्टान के अंदर उनकी एक चल रहा है टर्रिजम और उसमें आप देखें कि फूर्टी थी परसंट अफ दी एरिया तो अभी भी अफगान गवर्मेंट के कंट्रोल में नहीं है जी कहना कि पाकिस्तान में बैठ है अफगानिस्तान में अफगानने नहीं है तो यह बलेम दलेभ आफ नार बलकुल करॉट नहीं है अगर इनकी forces दूसरी तरफ बार्डर के होती है तो वो मारे जाते अब चूँके वहाँ वैक्यूम है तो मारे बाके वहाँ चलेगे अब वहाँ से एका दुका वापस भी आ जाता है और अफगान रेफिजिस में तो उसमें अबिलिटी नहीं कि पाकिस्तान से लाउंच के रिटाएग अफगानिस्तान में नोट अट अल बेको ठीक नोट राइजा सार बात ये कि मैं यह पता है प्रफेशन सोलजर है तो मैं वो लिबर्टी लेकि मैं यह पता है मैं आया पुछना था मैं आपसे लोसी पे था लेकिने एक दो सवाल मैं आपसे पूछाँगा जरूर इस पे यह पता दीजिए कि जब बात की आती है कि सैलेट एलेक्शन जो है वो शायद पोस्पोन कर दिया जाएगा या वो खतम कर कोई सैमरी तोड़ दी जाएगी या कोई unseen forces जो है उसको तुलवा देंगी खासवार पे एक पार्टी जो है जब वो यह पॉइंट इव लेती है ले दिया कि हमारे MPS को किया गया तो आपका response ऐसे मौके पे किया है जब आप पे डिरेक्टली यह बात की जा रही है यह सवाल मेरे से पहले भी दो चार दफाव चुक है तो मैं प्राइम मिनिस्टर साब की या किसी ओनरेबल मिनिस्टर की स्टेट्मेंट का तो जवाब नहीं देना चाहता लेकिन आप खुद देखें कि मुलक में क्या हो रहा है जो कि अपना टाइम पूरा कर रही तुरान जितनी भी चेंजिस हुई वाटवर रिजन्स लास्ट फिफ्टीन यर्ट वह प्लिटिकल प्रॉसस के थू हुए फॉर्स ताइम इन हिस्ट्री आर्मी चीफ सेनेट में गे तो देखें और आर्मी चीफ ने वीचाए कि वो चौह कहा है कि वो कॉंसीचुशन और रूल ओ लॉफ लाग के अब रूपर बलीव करते हैं अब आर्मी चीफ एलेक्शन की गरंटी के टाइम पे होंगे कैसे दे सकते हैं हाँ ये भी का गया कि आर्मी चीफ गरंटी दें इंटिनर मिनिस्टर ने ये भी का गया कि अलेक्शन ना उस बारे में क्या है अच्छी बारे हैं पॉर्टलस मिली इतनी फाज को और सर्य ये सैनेट पे क्या आपका रिस्पॉंस क्या है कि सैनेट में कोई आप जवाप पे ये बात किया ती तो वाइस इंटार आपने कराने जा रहे हैं किनेट के इलیک्शन गृवर्णमेंट ने और कमेशन ने और अपने सारे कराने और आर्मी कैस में क्या रौल है आर्मी चीफ इलیک्शन कब अनौंस करते हैं तो तो मुलक में जमुरियत चलना ज़ूरी है और जमुरियत को जो है वो हमारे से कोई खतरा नहीं मैं लास्ट बिर्कुल आपसे को खतरा नहीं मैं लास्ट कोशन टो यू लेकिंगे फेर एलेक्शन कराना जो हमीं लग रहा है अब लोग की एस्पेक्टेशन है कि फॉजी कराएगी कि फेर एलेक्शन इससे पहले फॉज बार खड़ी होती थी मुझे ने पता भी एलेक्शन क कोशन के चीफ एस्ट कर्विशन आपसे कहिए यह सुप्रीम कोड आपसे कहे कि जनाब या कौमी सहबली आपसे कहे कि आप अलेक्शन वाले दिन इलेक्शन के बूत के बाहर तो हैं अमन रवामागले थे अंदर भी खड़े हो कि फेर और एलेक्शन करवाई था उस पे और्डर मिलेगा आर्मी को विद रिगार टू अलेक्शन्स विल बी इंप्लिमेंटेड और इस विल बी डिसाइड़ वन इट कम्स बहुत शुक्रिया मुझे आपकी बात बड़ी दबस लगी बेंजर असिफ फुर साम मजूत है वियूर्स और आर्मी चीफ का भी बियान था जो उन्हों आज के इंकलूट किया कि पाकिस्तान को इस वक्त और पाकिस्तान की जहमूरियत को फौश से नहीं बलके गेर जहमूरी हरकतों से खत्रा है और आर्मी चीफ का जो बड़ा सिंबॉलिक बात है क्योंके आर्मी चीफ अगर ऐलान करता है अलेक्शन का तो हमें दे पाकिस्तान में एलेक्शन भी होने जा रहा है और इंशालला उसमें फियर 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 एलेक्शन भी होगा और मैं भी ये समझतों मैं इस प्रोग्राम के फोरम से भी कहा था कि फौज को अब अंदर भी खड़ा कर देना चाहिए क्योंके फौज न्यूटरल पार्टी है उ प्रोग्राम के स्यासी हालात के उपर एक ब्रेक के बाद के लाग्शन भी वर्म वेल्कम बैक तो इस शो प्रोग्राम के पहले से वे अब डीजी आइस पियार में जनल आसिव गफूर साब की कुफ्तों को सुरुने थे बड़ी इंटरसिंग बाते उन्होंने की हकाई ने के हवाले से लो अब्यसली का के उन्हें अटैक जड़ूर की हो काबोल में लेकिन ये हकाई ने इट वोक पाकिसान बेस बेस ने खवानिसतान बेस्ट है अलेक्शन के हवाले से लोने कहा मैंने उन्हें पूशा कि अगर फौज को अवाम कहे कि कामी सैंबली कहे तो क्या व पर हम जोइन किया पीटिया की तरफ से, मुस्धिक मलिक साब नहीं जोइन किया वापी एमिनन की तरफ से, काहरा साब भी जोइन करेंगे, पीपल्स पार्टी की तरफ से, बहुत वाँम वेलकम आप सब हजराइब को, चौदिय साब, वाट्स यॉर टेक, अलेक्शन, आसिव कफूर साब तो कह रहे हैं, अगर अवाम कहेगी, तो हम अंदर भी खड़े हो जाएंगे, आप डिमांड करते हैं, आप समझते के नहीं होने चीफ होज अंदर, बहुत शुक्रिया कामरान साब, पहली गुजारिश तो यह है, कि यह जो हमारे उपर बात आती है न हकानी ने साब को, यहां पर सिरे से, अगर आप यह कहेंगे, कि हकानी सिरे से हैं ही नहीं, तालिबान सिरे से हैं ही नहीं, हमने सब सफाई कर दी है, तो मेरा नहीं ख्याल कि हमारी तरफ यह बात आएगी, ठीक, अच्छे जहां तक रहा है न, अलेक्शन के निकाद के मौके पे सरूरी है, इस मुलक में दो सियासी जमाते हैं, एक MQM और दूसरी PMLN, जिनके होते हुए, या जिनकी अगर निगरान हकूमत उनके हुकम पे बनने वाली है, और उनके मशवरे से बनने वाली है, यह होई नहीं सकता कि पंजाब के अंदर कभी फ्री और फेर इंतखाबात ह हो सकें, मैं ये बात पूरी जम्मधारी से कहता हूँ, जो सारा आरोज, जो सारा प्रिजाइडिंग कामरा, सारा अलेक्शन कमिशन का जो भी लोग हैं, ये 32-34 साल से पंजाब के ओपर हुकमरान है, इनी की भरतियों के नतीजे में, ये सारे लोग सामने आये हुए हैं, इस हो रहा होगा, वरना इस मुल्क में फ्री एंड फेर इंतखाब नहीं हो सकता, पिटी आई नहीं मानेगी, मैं तो यहां तक इसके उपर आमादा हूँ, कि अगर फेज आउट करना पड़े, दो फेजिस में करना पड़े इंतताब, तो भी ये कर लें, इसलिए कि इस मुल्क की बखा और इस मुल्क का जहमूरियत का हकीकी जहमूरियत की तरफ जाना, यह शैम डिमोकरिसी है, यहां से हकीकी जहमूरियत की तरफ जाना, मुम्किन ही फ्री एंड फेर इलेक्शन के रतीज़ नहीं हैं। और आप कुछ पर इतरास तुनी होगा कोई? भी बहुत फेर और बहुत शानदार इलेक्शन हुआ है और जहां पे आप एलेक्शन हार जाएं। वहां पर आप बोलें ना सिरफ यहां पर फेर इलेक्शन होहीं नहीं हुआ। उसके इलावा अभी जो शैम डिमोकरिसी की बात की है चौधरी साब ने, मैं बड़ा मुधबाना तोर पर यह अर्स करूंगा, कि इनका इतमाद तो डिमोकरिसी के उपर, या जमूरी इदारों के उपर, या पारलिमान के उपर, इमरान खान साब ने और शेख रशीद साब ने पिछले जलसे लानत भेजी, जिसमें उन्हें उन्हें का, जी कहा कि लानत है पारलिमान पे, लानत है ऐसी जमहुरियत पे, तो अगर आप जमूरियत पे लानत भेजते हैं पारलिमान पे लानत भेजते हैं आपको एतमाद नहीं है इलेक्शन्स पे जब तक आप जीत ना जाएं आप बिलकुल लानत नहीं भेजते खेबर पख्टून खा की हकुमत या पारलिमान पे आप बिलकुल लानत नहीं भेजत خیبر پختونخواہ کے elections पे इसका मतलब है कि जब तक आप जीत नहीं जाएंगे चाए एक मरहले में हो फौज बाहर हो फौज अंदर हो तब तक आप मानेंगे नहीं सुर्णा मेरे सवार का जबाँ आखरी बात ये है कि ये जी मैं उदर ही आ रहा हूँ देखिए वो प्रिरोगर्टिफ तो election commission का है election commission जो भी resources मांगेगी फौज अंदर मांगेगी इस न आप एस party I fully agree with you कि election commission का ये राइट है लेकिन आप भी तो मतालबा कर सकते ना कि fair election के लिए फौज को दो ये आप समझतें कि नहीं होना चाहिए क्योंकि आप ये स्टेक होलडर है ना election में नहीं मैं समझता हूँ जी मेरा जाती ख्याल ये है कि हर अदारे की capacity बढ़ानी चाहिए और अगर ये वाकिए समझता है election commission के उसको जरूरत है तो बिलकुल हर सूरत उसको support किया जाना चाहिए और अगर election commission समझता है कि इसकी जरूरत नहीं है तो किसी एक party के हाथों blackmail नहीं होना चाहिए और जो election commission का चाहिए और सराव सियासी लिहाथ से आप ये समझते है जाती लिहाथ समझते है कि फौज को होना चाहिए अंदर fair election के लिए नहीं होना चाहिए your take on it जी मैं ये समझता हूँ जी मैं ये समझता हूँ कि अगर हमने autonomy celebrate करनी है और इदारों को मौसर बनाना है तो उन इदारों को जिनको उपर हमने इतमाद किया है और सब ने मिल कर एक commission बनाया है तो उनको फैसला करने दें ये सियासी जमात का prorogative नहीं है वरना मैं अपनी demands रख दूँगा चौदरी साब वो नहीं मानेंगे चौदरी साब अपनी रखेंगे PTI पीपल्स पार्टी उनकी नहीं मानेगी तो अब जब आपने एक neutral arbitral रख दिया है और आप सब ने मिशावरत से कमिशन बनाया है तो फिर उसको उसका काम करने दें लाट साब एक सवार और आप से कुछ चारा हूँ कि क्यों interior minister जो है वो बात करते के election जो है basically वो आर्मी चीफ अनाउस करें भी डी जी आइस पियार ने कहा कि जनाब ये तो बड़ी बुरी stage होगी बतलब अला ना करें इसी stage है कि जब आर्मी चीफ को election अनाउस करना पड़ है मतलब इतनी समझ बूच तो एक डी जी आइस पियार जो एक वर्दी यूनिफरम सोलजर है जो उसका पॉलिटिक से को तलुक नहीं उसमें भी है कि जब आर्मी चीफ अनाउस करता है तो वो अब इसलिए वो हलाद कुछ और होते जिसे जल्ला जो लग ने अनाउस किया दा तक्ता उलटके पलटके ऐसे हलाद तो पाकिसान में नहीं है बाजबा साब तो सपोर्ट करें डिमॉक्रिसी को तो आपके हमारे इंटिनर मिनिस्टर क्यों इसलिए की स्टेटमेंट दे रहे हैं जो कि किसी विल्हाद से लॉजिकल नहीं लगती कि जी नॉर्मल हलाद में आप आर्मी चीफ से क्यों कह रहे हैं इस्पेक कर रहे हैं कि वो अलेक्शन टाइमी अनाउस करें आपको ये कांफिडन्स के साथ बता रहा हूँ कि इलेक्शन वक्त से होंगे इलेक्शन ये एक हकुमत अपनी टर्म पूरी करेगी इन्शालला सेनेट के इलेक्शन भी अपने वक्त से होंगे और यही हकुमत जो है वो एक केर टेकर हकुमत बनाएगी जिस पर कोई इतराज नहीं होगा आपोजिशन के साथ मिलके बनाएगी और वो जो है इलेक्शन करवाएंगे और इलेक्शन का उसी तरह इलान होगा जिस तरह जमूरी तरीका कार आइन और कानून के मताबिक होता है जोई साथ इसे पहरे ब्रेक लूँ ये अगर अगला अलेक्शन भी आपना जीते पिर आप लांती कहेंगे पार्लिम्ट कोई आपसे पूछ रहोगा है देखिए मैं आपसे अर्ज करता हूँ मुसद्दिक मेरे छोटे भाई हैं इसके बावजूद मैं इनकी खिद्बत में मौदबाना अर्ज कर रहा हूँ जिस से जमुरियत को वो जमुरियत कह रहे हैं ये जमुरियत नहीं है जमुरियत महज जाल साजी से इंतखाब में जीक कर पार्लिम्ट में अक्सरियत हासल करने का नाम नहीं है जमुरियत है rule of law जमुरियत है accountability जमुरियत है good governance अगर तो हमारी पारलिमेंट के अंदर गरीब की बात होती है मसदूर की बात होती है कभी टेकसिस जब लग रहे होते हैं उसकी कोई बात होती है अगर जतना कर्ज हम लेते हैं उसकी बात होती है जतने important issues है उसके उपर कभी बात होती है तो मैं कहूंगा कि ये parliament है अगर उस parliament को आप इस्तमाल करते हैं हर मुसल्मान के दिल को जखमी करने के लिए और करते ये हैं कि खत्म नबुवत का पाकिस्तान के अंदर जो तैशुदा इशु है पैंतालीस साल पहले पारलिमेंट ने बड़ी लंबी गुफ्तकू करके तैख कर दिया था उसको छेड़ते हैं पिर खुदी कहते हैं अब लान लिसली बेज़े के लोने खत्म नबुवत क तैशुदा मसले को छेड़ा और आज तक राजा जफर लाक साब की रिपोर्ट नहीं आने दी और ये हमें पता चलना चाहिए कि इस शैतानी काम के पीछे किसका शैतानी साब ने तो लिया अब आप अनुश्यर रहमान के पीशे कर देगी नहीं पिर वही बात राजा जफर दूसरा ये मुझे ये बताएं कि ये सुप्रीम कोर्ट ने दो मरतबा एक शक्स को मौर लगागे काए डिसक्वालिफाइड डिसानेस्ट एंड यानी लाए जनाब जिसको आपने दोबारा अपना यानी सदर बना लिया और पाकिस्तान का वजीर आजम कहता है कि जनाब वो पानुन का पौप्रणि मेरे दिलों का वजीर आजम है वो मेरा वजीर ना भी लिया कर सकते है तो मै आपने कानून साजी की जी के बात कर रहाूं। इस मिनट के बाद जो जच्ची की यानि सहुलतों की अदम दस्याभी के वज़े से मां मरती है उसका आपने क्या करना है? यह पारलिमंट अपने लिए सोचती है, यह पारलिमंट बाद शाहना तरीके से चल रही है. इसलिए इस पारलिमंट को बार बेज़े हैं, बाकी युद मस्जदِ ذرار वो मस्जद के नाम पे बनी हुई थी उसके बारे में आपने आपको मालूम है इसलिए पार्लिमेंट आपका पॉइंट से रागए और दर्वाजों का काम ने पार्लिमेंट वापर होने वाले काम का काम जी प्लीज खत्मे नभूवत के कारून को बेर्दो बदल करने की आपने जिसारत की आपकी गर्मेंट ने इसलिए पार्लिमेंट लांती है ये कह रहे हैं जिस जी है इमराण फान ने इसलिए का है जी मैं दो तिन नुकात आपके सामने पेश करूँगा सबस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस्बस् वाम पे लानट डालते रहेंगे तो इस तरह के जवाब आपको मिलते रहेंगे दुसरी बात यह सर, कि अगर आप अगर आप आपके ओपर तो मैं कभी ऐसी बात करी नहीं सकता, सवाली नी पैदा हूता दूसी बात यह कि अगर आप सिंसेरली ये बात कर रहे हैं तो पिर 60 लाक रुपए जो आप लेते रहे हैं हर साल पिछले चार साल साल से आपको चाहिए आप पे मकरर हैं कि आपने जो लानती फोरम से 60 लाक रुपए सालाना लिये हैं वो आप सब वापस करें. खान साभ भी वापस करें. और बाकी जो अशखास हैं पी टी आय कि जी उन आनड डाली है वो भी सब वापस करें. क्युantry ये अवाम का पैसा, आप आवाम के लानड डाल का पैसा नहीं ले सरी। ये पॉएंट आग Carlos. सर जी आखरी बात अगर आप चाहें तो मैं ये कहना चाहूंगा कि ये बात आप आप भी तो पालिमान का हिस्सा हैं आप ने इतसाब कमिशन खतम किया खैबर पखतून खा में आप लोग ठीक आप लोग्ट साब ये आपका सारा बेने सवार खुद पुट किया मैंने का कि जी इंटियर मिनिस्टर ने का है कि आर्मी चीफ जो है वो उलेक्षन का अनौंश कर दें टाइमली उलेक्षन का तो बड़ा च्छा हो जाएगा तो उन्होंने डिया इस पिया ने का कि अला ना करे वो वक्त आए कि आर्मी चीफ को इलान करना पड़े आप समझे होंगे पॉइंट आर्मी चीफ की रहलाद में अनाउंस करते और दूसरा हुरा ने ये मैंने ये पुछा कि अगर फॉज को पार्लिमेंट कहे और साथ जो पहले बहाद चल रही थी थोड़ी से उसके बात करते हैं पार्लिमेंट पर जिए पार्लिमेंट पर जाण लिए जिया जिए है कि जिन्द साहब ने आपको किस ने कहा आपको आर्मी चीफ अनाउंड कर दे superior minister, interior minister, करें, अिलान करें, मतालबा किए औरोंने interior minister में, خौष पाइब कचिया, timely election, करें interior minister खाइब मिनिस्टर, interior minister, interior minister ने खाइब मिनिस्टर में और काथ का नहीं किया, interior minister policies जो इस double team भी अच्छा Corner में मिया तूच्छा Bayern President कर रहे हैं resultmak जार्मी चीफ, लो the to a service minister सब quotation कि कोई कुछ नहीं हो रहा और बिलकुल अलेक्शन वक्त में होने चाहिए और अब वक्त से पहले अलेक्शन हो नहीं सकते वैसे ही कोई चाहे ना चाहे इसलिए कि इस वक्त मुलक के अंदर डिलिमिटेशन का प्रोसेस जारी है इस प्रोसेस के दौरान अलेक्शन नहीं हो सकत तो क्यों का एसर अक्बाल ने? तालो के फोज इससे पहले भी him侮 मेटा के लिए उर्ट राइख अगी जब भी are ख़़ई गैए ही? बिसार आपकी बार्टी पालिसी क्या है? जी सर देखे जी फेर एलेक्शन के लिए एलेक्शन के लिए एलेक्शन के कमिशन को बाय اختवार कर दिया गया है उनको आटॉनमी दे दी गई है उनको बहुत सारे एक्तियारात दे दी गए हैं अब ये एलेक्शन कमिशन पे भी है कि वो भी अपनी टांगों में वजन पैदा करे जान पैदा करे और वो जो उनको चाहिए जिस तरह के उनको इंतामात चाहिएं फौज से जो सपोर्ट चाहिए और यकीनल वो लेंगे एलेक्शन कमिशन लेगाए अगर आर्मी से चाहिए सिवल एदारों से चाहिए तो उनको उनको वो सपोर्ट लेंग और कैरा साild गर तिस्सवर साथ पार्लिमन पे लालत भेजी अ इनके साथ थे बाडल टाउन के साने हैं और कसूर के साने पे हम उनके साथ हैं और उस पे सारी जमाते इंड़ोजिली कलेक्टिवली एक जगाए कठी हुई थी ये बात कि हम आपस में कुसी अलाइंस का इसा बन गय थे ऐसा था नहीं जिसको मीडिया ने पोर्ट्रे किया जी पता नहीं क्या हो गया अलाइस तूट गया खान साथ लेट आए बाद में आए फलान हो गया तीसरी गुजारेश यह है कि जो खान साथ ने शेख रशीद साभ की फॉलोशिप में या उनके उनी के भाव में कहते हुए कह दिया उसकी खान साथ से तवक्क्य नहीं होनी चाह और कवी अस्वाली है और कौमी अस्वाली से जो बिल पास हुआ उसके अंदर जतना बिजनस आता है वो 99.9% का बिजनस होता है बेगो ठीक पॉइंट वान परसेंट किसी प्रापोजिशन काहरा साथ एक और सवाल में आप से वक्त उजाए की बगार से एक सवाल हो रहा है एक आखरी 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 नी कामरान कामरान एक मिनट एक मिनट एक मिनट जो अहम बात है वो यह है कि उस कानून का जिसका सहरा लेके गालियां दी गई है वो कानून तो बेसिकली पीपल्स डेपरेसेंटिटिव एक्ट में तर्मीम थी उस तर्मीम के अंदर तो पीटी किमेटी से पास कराया उस पे आप अगर गालियां दे रहे हैं क्योंकि उसके अंदर एक क्लाज इंबेड थी तो वो किसी ने दानरिस्तर नहीं की उसमें आपके अपनी जमाद बाकाइदा क्रिमेटी लेवल पे और पार्लिमान लेवल पे वो साथ रही ये बात ना मुनासिब पार्लिमान को गालिया मत दे वो अरगे तक ते रही रही नहीं है और इसलिए मैंने कैद्टार ने दाइब करता हूं जो कुछ इमरान खान ने कहा और मैं ये अर्ज करना चाहता हूं काराइब साथ खिर्मत में कि तहरीक इनसाफ का पार्लिमानी जो ग्रूप है वो यह कहता है कि हम इसका हिस्सा नहीं है किसी सूरत में भी नहीं है। और खुपार्था है अब रिजयूंच करें ला सर लेकर न ख़ुड़ी तुम्हति कोुड़ी साहि ने का टॉर्बर्र और किया था. और राजा जफरला के रिपोर्ट का आप भी मतालबा करते रहें कि उसकी फाइंडिंग जड़ा आगे जानो चाहिं लेका जलो प्रोगरिफ आज शवाश श्रीफ की पिछी है यह निए जिए जाज सब बजारेश यह भूसाँ है जिस जी अज साब यह है जिस आइ जिस कानून का आप दिकर फरमा रहा है वो आईनी तर्मीम थी वो आईनी तर्मीम जिसमें हलफ नामे में तर्मीम की गई ये पीपल रप्रेजनेटिव एक्ट में जब कौमी असम्बली में आया या उससे पहले कमेटी लेवल पे आया आपके मेंबर्स शामल थे उसमें उसके अंदर जो उसके इंटिपर्टेशन बाद में आई कि नुमाइंदा नहीं है ये मुनासब नहीं है सर लैप में आज पेश्यूई शबाश श्रीफ साब की यार वैसे आप इस बात की पर एक फिक्रा मुझे भी एक अर्मेर्ट देजेगा भाई जितने भी अवामी सर्वे हुए हैं आपके नामवर एंकर्ज ने किये हैं उसमें इमरान खान के इस फिक्रे को इस पसे मनजर के साथ लोगों ने कबूल किया है यार अवाम तो गाली भी ये लियोस के सक्षिस कपूल अगर अगर सर्वे अगर कामरान के प्रोग्राम में सर्वे होता है तो चैसाब सर्वे में मुस्लिम लीग भी बड़ी माहर है मैं भी बड़ा माहर हूँ आप भी बड़े माहर है ये दस हजार आठ हजार लोगों की ट्वीट करा देना ये तो कोई काम ही नहीं है अगर समझे हम कि ये प्रूट आगया आपको जुमला कहना चारहे है जी मुस्लिम लीग बड़े मुस्लिम लीग बड़े में लोग गाली देने को अच्छा नहीं कह सकते यार काहरा साथ पीट आई पसे मंजर काहरा साथ प्रूट चाई बिड़े इसी का वो पूरा मजमून है वो पढ़ लीजे उसमें पीपल्स पार्टी के बहुत ही जएद रहनुमा जो कुछ कहते रहे हैं वो आपके साब नहीं आजाएगा आया हुए अचारी ये लानत समझते हैं नहीं गाली जी डॉक्टर साब कुछ कुछ की बताइए ये लाइक तो से एड सम्टिंग तो इस डिबेट मैं तो ये नहीं कि ये बड़ा एक से ये एक बड़ा एक बड़ा सेंसिटिव मौमला है जी जी पर इसके अंदर आपको ये पता होना चाहिए कि जो सब कमेटी की एक सो तीन मीटिंगs हुई है वो एक सो तीन मीटिंगs जो हैं पी टी आई ने अटेंड की है 88 मीटिंग से लेके जोड़ साब वही बात करें तो कावज आपको आपको अगर ने ने तो मैं अपनी बात कैसे करूंगा अगर आप सुनना चाहें तो मैं कुछ अरस करना चाहें जी जी बताईए जी देखिये तीन चार मुख्लिफ फॉर्म्स थे इस सब कमेटी ने जिसमें पी टी आई शामिल थी उन्होंने फैसला किया कि इन तमाम फॉर्म्स को एक यूनिफॉर्म शकल दी जाए जिसका मतलब था कि तीन चार मुख्लिफ लेंग्विज जो हैं उनको एक यूनिफॉर्म शकल दी जाए नाइन्टी सेकंड मीटिंग में जिसमें पी टी आई मौजूद थी ये टेबल की गई और टेबल के अंदर वो नई लेंग्विज दी गई जिसको पर डिलिबरेट किया गया और बेशमार चीजें जो हैं वो तबदील की गई पैरग्राफ 40 तबदील किया गया 42 तबदील किया सारी पड़ी इनों ने पी टी आई ने भी पड़ी सब ने पड़ी एक सेरिमनी की जिसमें पब्लिश किया जिस पे पी टी आई के रहनमाओं के दस्तखत हैं सर ये भी इसके अंदर ये फॉर्म माजूब चैले जिस जुर्म में शामिल है आपका पॉइंट आ गया सर मुझे ब्रेक के लिए जाना है उसके बाद बस्दिक भाई अगे ब्रेक पे जाना है और ब्रेक बाद चैले जाना है कामरा साहब शबाश शरीफ साब किया आई 90 मिनट की पेशी थी ती 90 मिनट कि उन्हों ने प्रेस कारफरंस की और उन्होंने बहुत इस पे इतिजाश किया जो इन्तकाम के सार लिया जारा आपको भी उन्होंने काया कि जनाव आप नाम कौन चेंज करेंगा मैं तो लोड शेडिंग खत्ब कर दी है इस मुलक से पहली बात तो यह जी कामरा साथ के लोड शेडिंग मुलक में आज भी हो रही है ठीक है और यह हरान कुन बात है कि शबास श्रीव साथ बड़े जोशो खरोश से कह रहे हैं कि लोड शेडिंग खत्म हो गई दूसरी गुजारेश है कि जब मैंने कहा था वो कहते हैं बड़ी देर की मेर वहां आते आते मैंने तो कहा था कोई साल डेर साल दो साल पहले जब मिया साब ने तकरीर कीती वो तकरीर आपके पास है जरा चला दीजिए तीन साल में बलके मुसादक बलक साब तो उस वक्त वजीर थे बिजली पानी के इनको तो ज़्याद होगा मिया साहब अब तीन साल हो गए है अभी तक लोड शेडिंग खतम नहीं हुई अब अपना नाम तज्वीज कर ले लेकिन मिया साहब आज भी अगर आपने विजली की लोड शेडिंग खतम कर दी हो तो फिर भी मैं आपकी बात सुन लू दूसरी गुजारेश है आज भी गलत बियानी हो रही है दूसरी बात यह है कि नैप बे लेकिना अदालत ने मिया साहब के खिलाफ केस सुना बड़े मिया साहब को डिस्कौलिफाय किया उनके खिलाफ रेफरेंसिस फाइल कर दिये वो कहते पिर रहे हैं कि मुझे क्यों निकाला मेरे साथ जलम हुआ स मुझरम ने मैंने भाई कहा ना शेबाज शरीफ साब को अब याद आया चाड़े चार साल के बाद वो कहते है जी जो चनियोट में और ती आईरन और उसको चोरी कर लिया गया उसके उपर बड़ा घल्ट फैसला हुआ तो 2007 में वो भाई 2007 के बाद मुसलसला पंजाब के ची शेबाज शरीफ साब से तिसरी गुदारिश यह है कि मिया साब इस नैब में खराबिया थी तो आप दूर करते आप तो हुदैबिया पेपर का फैसला टेकनिकल ग्राउंड के आपके आपके हाक में आया आप बगलें बजा रहे थे इन्ही अधालतों को अच्छा कह रहे थ काल अधालत का फैसलाब आया आप भी भाई साब के साब बेकरिये दे रहे हैं और जो आप बाकी जमातों को कह रहे हैं उन से गुदारिश सिंपल इतनी है कि इस वक्त बड़े भाई साब और उनके उलाद की दालत के बारे में बात करें जिसके केस चल रहे हैं जिसके ओपर नेपे क्यों टबआरा रहे हैं डाक्टर साब मेरे साब पोइंट आगया अदबा थो गए नेप पे क्यों डबाओ डाल रहे हैं याँ डुनिया में कहां इस तरह होताटा है इंकुरी चलड़ियो तो आप नेप पे दबाओ ड़ाना शूरू करदे इंकुरी वाली किशिन प हम पे किसी ने आज तक इल्जाम नहीं लगाया कि हमने उन पे तनकीद नहीं की हम तो बर्मला तनकीद कर रहे हैं इस वे से कारा साब का ये कहना कि बाट साब वक्त हो गया धेलेगी क्रेप्शनी की शवाशनी की शवाशनी होंगी मैं तो में बवक्ती खटब होगा कामरान भाई मैं आज ये पूछना चाता था शरीफ साब से झाल